अगर आप एक iPhone user है तो यह है iPhone important setting part 2 part 1 की link guys आपको i button में मिल जाएगे तो iPhone में guys कुछ settings यहाँ पर आपकी by default on होती है बढ़ कुछ settings यहाँ पर आपको on करनी पड़ती है तो आज की studio में guys हम देखने वाले हैं iPhone की 5 important settings अभी तक अगर आपने turn on नहीं करी है अभी guys turn on कर लो क्या iPhone के use करने का experience है वो better होने वाला है तो आप guys हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं setting number 1 क्योंकि I think आप मैं से बहुत सारे लोगों को irritating लगती होगी जब भी आप यहाँ पर कोई भी calls ले रहे होते हैं आपको screen के light यहाँ पर थोड़ा worrying लग रही होते है आप सोचते हैं guys कि आप इस lock button को press करके अपनी screen के light को turn off कर देए जैसे आप यहाँ पर lock button को press करते हैं आपकी call इंड हो जाती है तो इस problem को आप कैसे solve कर सकते हैं अगर आप यहाँ पर lock button को press करते हैं तो आपकी call यहाँ पर इंड ना हो इसके लिए guys आपको setting वाले option में जाना है accessibility वाले option, touch वाले option नीचे scroll करेंगे तो आपको यहाँ पर एक option मिल जाएगा prevent lock to end call इसको guys आपको enable कर लेना है setting number two guys यहाँ पर messages को management करने के लिए है लो guys यहाँ पर आपके कई सारे message होते हैं जो spam होते हैं वो सभी एक के साथ में आ जाते हैं तो इससे guys यह होगा कि आपके जो भी important message रहेंगे उसको आप बहुती easily find कर पाएंगे क्योंकि यहाँ पर आपके जो भी spam message रहेंगे वो यहाँ पर एक separate folder में चले जाएंगे तो इस setting को turn on करने के लिए आपको अपनी setting वाले option को open करना है नीचे scroll करना है messages वाले option में जाना है सबसे नीचे scroll करके आजएंगे तो यहाँ पर आपको option मिल जाएगा filter unknown sender तो यहाँ पर आपको turn off होगा आपको इसको turn on कर लेना है इतना कर लेगे तो यहाँ पर आपके जो भी important message है वही आपके इस block में सबसे पहले आपको दिखेंगे और जो भी आपके spam messages है वो separate हो जाएंगे इससे आपको important message दूरना चाहेंगे तो वह आपको बहुत easily मिल जाएगा और तीसरी जो important settings है वो भी मैंने आपको एक tips and tricks की वीडियो में बताया है और आपके इसे बहुत साई लोग हो सकता है उसको ignore करते हैं बढ़ यह setting है इस काफ़ी important है अगर आप अपनी setting वाले option में जाएंगे फोन वाले option में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक wifi calling option मिल रहा होगा इसको guys आपको turn on कर लेना है इसको turn on करने के बाद guys आपका network यहाँ पर वीक भी रहेगा आप यहाँ पर wifi से connect रहेंगे तो आपकी जो भी call रहेगी wifi के दोरा route होकर उसकी quality को बेतर कर देगी इससे आपकी voice भी clear आएगी और आपके iPhone की बैटरी वो भी कम drain होगी अब यहाँ पर देख लेते हैं setting number 4 अगर आप सेटिंग वाले option में जाएंगे बैटरी वाले option में बैटरी हेल्थ चार्जिंग वाले option में यहाँ पर आपको एक optimized battery charging option मिल जाता है अगर यह आपको disabled है तो अभी इसको guys आप turn on कर लो इसको turn on करने से यह होगा अगर आप अपना phone night में charging पर लगाएंगे तो आपका phone 80% तक चार्ज होगा बट जैसे morning हो जाएगे आप सुबह उठने वाले रहेंगे तो यहाँ पर आपका phone 100% तक चार्ज हो जाएगा यह स्टिंग में पहले पर आपको वीडियो में बता चुका हूँ बद फुर बहुत है लोग हो सकता है इस option को ignore करें हो इसको आप ignore मत करें अभी नेबल कर लीजिए आपके आइफून की बैटरी हेल्थ है वो भी मेंटेन रहेगी तो सेटिंग नंबर 5 आपके system data से डिलेट करते ही अगर यहाँ पे आपके आइफून में unnecessary system data काफी 100 करता है जो की fluctuate होता रहता है बट इसको आप manage कर सकते हैं मतलब system data को पहले से कम कर सकते हैं उसके लिए आपको setting वाले option में जाना है थोड़ा नीचे scroll करना है सपारी वाले option में चले जाना है नीचे scroll करेंगे तो यहाँ पर आपको एक tab वाले option में close tab को option लेकने को मिल जाएगा यहाँ पर यहाँ अधर system data को काफी अधर cover करते हैं काफी अधर टैब हो जाते हैं तो आपको close करने में भी मुस्किल होता है और वो टैब open ही रहते हैं बहुत से लोग उसको ignore करते होंगे आपको यह भी नहीं पता होता है कि यहाँ पर आपको टैब open रहता है तो आपका जो other system data होता है उसका भी storage काफी यहाँ पर cover हो जाता है तो यहाँ पर गैज अगर आप after one week लगा देते हैं तो यहाँ पर हर हफ्ते गैज आपको जितने भी unnecessary tab open रहेंगे वो automatic close हो जाएंगे इससे गैज आपको जो system data है वो automatic manage रहेगा यहाँ होब गैज आज की वीडियो आप लोगो जूरू पस झाल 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